दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा calculator में किसी भी ऐप को, किसी भी गेम को कैसे छुपाते हैं, कैसे hide करते हैं। किसी को पता नहीं चलेगा आपने calculator के अंदर किसी गेम को, किसी ऐप को hide किया है, छुपाया है। आप बिना किसी ऐप के मोबाइल सेटिंग की मदद से भी app hide कर सकते हैं। अगर आपको calculator में ही app hide करना है तो फिर दोस्तों आपको एक calculator ऐप डाउनलोड करना होगा। उस ऐप का डाउनलोड लिंक मैंने video के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से आप calculator ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। प्ले स्टोर में कई सारी फेक एप्लीकेशन आपको मिल जाती है, तो डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है वहीं पर क्लिक करके आपको calculator ऐप को डाउनलोड कर लेना है। और बिना किसी ऐप के ऐप को कैसे छुपाते हैं वो भी मैं आपको सिखाऊंगा, बस video आपको एंड तक देखना है। जैसे ही आप calculator ऐप को ओपन करेंगे तो आपको नीचे एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको ग्रांट पर क्लिक करना है, यहाँ पर परमिशन को अलाउ करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको गॉट इट पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड बना लेना है। इसके बाद यहाँ पर बराबर के निशान पर क्लिक करना है। फिर से आपको यहाँ पर अपना एक पासवर्ड कंफर्म कर देना है। इसके बाद यहाँ पर इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आप देखेंगे ऊपर में आपको स्किप का बटन मिलेगा, आपको स्किप पर क्लिक करना है। इसके बाद फिर से आपको स्किप पर क्लिक करना है। अगर कोई एड शो होती है तो एड को ऊपर से यहाँ से कट कर देना है। अब यहाँ पर फिर से आपको स्किप पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा hide apps, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप hide app पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल की सभी ऐप्स यहाँ पर आपको दिखाई देगी। जो भी ऐप आप hide करना चाहते हैं उसे आपको सिलेक्ट करना है। जैसे कि मैंने फ्री फायर को सिलेक्ट किया, फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सअप। और यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना है, आपको अपने मोबाइल के calculator को भी hide कर देना है, नहीं तो आपके मोबाइल में दो दो calculator दिखाई देंगे। जैसे कि calculator को भी मैंने यहाँ पर hide कर दिया। अब नीचे यहाँ पर नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर इंटर पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपके सामने दो सेटिंग आ जाएगी, तो आपको यहाँ पर क्या करना है, सिस्टम होम स्क्रीन से हटाकर आपको इसे calculator पर सेट कर देना है। ये सेट हो जाएगा। इसके बाद आपके मोबाइल का जो इंटरफेस है वो भी चेंज हो जाएगा, एकदम नया लुक हो जाएगा आपके मोबाइल का। अब यहाँ पर आप देखेंगे मेरे मोबाइल से यहाँ से आपको इस तरह से कट कर देना है, इस तरह से कट करना है। अब मेरे मोबाइल में आप देखेंगे WhatsApp, Facebook, Instagram, Free Fire दिखाई नहीं देगा। जैसे कि यहाँ पर हम फ्री फायर को सर्च करते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर नहीं आ रहा है। ठीक है, व्हाट्सअप को सर्च कर लेते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर, अ, व्हाट्सअप भी नहीं दिखाई देगा, व्हाट्सअप भी hide हो गया है। इस तरह से आप calculator के अंदर किसी भी ऐप को, किसी भी गेम को छुपा सकते हैं। Calculator भी एक ही दिखाई दे रहा है, कोई ओपन करेगा तो इस तरह से दिखाई देगा। ये फर्स्ट टाइम यहाँ पर इंटरफेस चेंज हो रहा है, आपको इस तरह से दिखाई देगा। यहाँ पर आप कैलकुलेट वगैरह कर सकते हैं। ठीक है, इस तरह से अगर आप थीम चेंज करना चाहते हैं calculator की तो वो भी कर सकते हैं। ऊपर में थ्री डॉट पर क्लिक करना है, थीम पर क्लिक करना है।
आपके मोबाइल का डिफ़ॉल्ट calculator किस तरह से है वही आपको थीम यहाँ पर सेट करके कंफर्म कर देना है। ठीक है, अब बात करते हैं अगर आपको ऐप को यूज़ करना है तो कैसे करेंगे। तो आपको calculator को ओपन करना है, इसके बाद आपने जो पासवर्ड सेट किया है वो आपको यहाँ पर डाल देना है। अब इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। अब जो भी ऐप आपने hide की है ऊपर ही आपको दिखाई देगी, यहाँ पर आप ओपन करके ऐप को कुछ इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, बंद कर देंगे तो बंद हो जाएगा, ये बंद हो गया। यहाँ से calculator को अगर हटाना है तो इस तरह से आप हटा भी सकते हैं। अब बात करते हैं कोई ऐप को आपको अनहाइड करना है तो कैसे करेंगे। यहाँ पर आपको calculator में आना है, पासवर्ड डाल देना है। अगर कोई ऐड शो होती है तो ऐड को ऊपर से कट कर देना है। ऐप को अनहाइड करने के लिए आपको हाइड ऐप्स पर क्लिक करना है। अब जितनी भी ऐप्स आपने hide की है, गेम hide किया है, वो सभी यहाँ पर दिखाई देंगे। अनहाइड करने के लिए आपको ऐप के सामने अनहाइड का ऑप्शन मिलेगा, अनहाइड पर क्लिक करेंगे, ऐप अनहाइड हो जाएगी। जो ऐप आपने hide की है उसके नोटिफिकेशन भी अगर आप hide करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन पर क्लिक करके सेटिंग को एनेबल कर देना है। अब यहाँ पर मैं व्हाट्सअप को भी अनहाइड कर देता हूँ। अब यहाँ से बैक आ जाते हैं। अब यहाँ पर आप देखेंगे व्हाट्सअप आ गया, अनहाइड हो गया है। इसी तरह से हमने फेसबुक को भी अनहाइड किया, फेसबुक भी यहाँ पर आ गया है। ठीक है, इस तरह से दोस्तों आप यहाँ पर calculator के अंदर किसी भी ऐप को छुपा सकते हैं, hide कर सकते हैं, hide की हुई ऐप को यूज़ कर सकते हैं। अब बात करते हैं अगर आप अपने मोबाइल की डिफ़ॉल्ट होम स्क्रीन वापस से सेट करना चाहते हैं calculator को हटाकर, तो वो भी आप कर सकते हैं, लेकिन जो भी ऐप आपने hide की है calculator में वो भी अनहाइड हो जाएगी। ठीक है, तो अगर आप अपने मोबाइल की डिफ़ॉल्ट होम स्क्रीन वापस से लाना चाहते हैं तो आपको calculator में आ जाना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा रिस्टोर होम स्क्रीन, इस पर आपको क्लिक करना है, रिस्टोर पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको सिस्टम होम स्क्रीन पर इसे सेट कर देना है। सेट करने के बाद आपके मोबाइल की जो होम स्क्रीन है वो डिफ़ॉल्ट हो जाएगी और जो भी ऐप आपने hide की थी वो सभी अनहाइड भी हो जाएगी। इस तरह से आप calculator ऐप को हटा भी सकते हैं। दोबारा से यहाँ पर आप सेट करना चाहते हैं तो सेट भी कर सकते हैं। लेकिन मान लीजिए दोस्तों आपको बिना किसी ऐप के ऐप को और गेम को hide करना है तो फिर आप ये वाला वीडियो जरूर देखना।